आयोध्या में प्रशासन ने रामभक्तो के लिए नई शुरुआत की है वहाँ पिंक आटो की शुरुआत की गई है पिंक आटो महिलाएं चलाने वाली है जहां ये Pink Auto आयोध्या पहुंचने वाले रामभक्तो को आयोध्या Railway Station से राममंदर तक पहुंचाएंगे बैटरी से चलने की वज़ा से इसे किसी भी तरह का प्रदूशन नहीं होने वाला है तो तस्वीरे आयोध्या से जहां ये Pink Auto आप देख रहे होंगे राम भक्तों को इससे सहुलियत जरूर मिलेगी क्योंकि स्टेशन से राम मंदर तक जाने के लिए भक्त इस पिंक आटो का इस्तमाल कर सकते हैं